अगर आप लोग भी चाहते हैं अपनी डीएपीए को इंक्रीज करना, अपनी वेबसाइट की रैंकिंग को बढ़ाना, तो वीडियो को पूरी देखिए और मैं आप लोगों को गारंटी देता हूं वीडियो देखने के बाद आप लोग एक Do Follow backlink ले पाएंगे यहाँ पे, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो hello guys, welcome to our YouTube channel Mittal tech. तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप लोग Do Follow backlink ले सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। Do Follow backlink लेने का फायदा ये होगा कि इससे आप लोगों की जो वेबसाइट है उसकी domain authority बढ़ेगी और आपकी वेबसाइट जल्दी रैंक करने लगेगी। और यहाँ मैं आप लोगों को लाइव करके दिखाने वाला हूँ, तो आप लोग बीच में वीडियो को स्किप मत करिए। आप लोग वीडियो को बीच में स्किप कर देते हैं जिसकी वजह से उनको प्रॉब्लम आ जाती है, फिर वो कहते हैं कि सर हमारा बैकलिंक नहीं बना है, बैकलिंक अप्रूव नहीं हुआ है। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप करने की कोशिश मत करिएगा। तो चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं अपने कंटेंट की तरफ। सबसे पहले मैं आप लोगों को लेके चलता हूं जिस वेबसाइट पे हमें बैकलिंक बनाना है, मैं वो वेबसाइट ओपन कर लेता हूं। यहाँ पे आप लोग वेबसाइट देख सकते हैं, इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से इसको ओपन कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को करना क्या है, सबसे पहले मैं आप लोगों को इसका डीएपीए चेक करवा देता हूं, क्योंकि अगर हम लोग कम डीएपीए वाली वेबसाइट पे जिसका स्पैम स्कोर ज्यादा होता है, ऐसी वेबसाइट पे हम लोग अगर बैकलिंक बनाते हैं तो वो बैकलिंक हमारा बहुत ज्यादा बेकार बैकलिंक माना जाता है। लेकिन अगर डीएपीए सही है और स्पैम स्कोर सही है तो आप लोग उस पर बैकलिंक बना सकते हैं, आप लोगों का बहुत ज्यादा यहाँ पे फायदा होगा। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे डीएपीएस का चेक करा देता हूँ। देखिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे वेबसाइट डाली हुई है, वेबसाइट का लिंक आप लोग देख सकते हैं। I am not a robot पे क्लिक करके जैसे ही मैंने चेक पे क्लिक किया, इसने मुझे डिटेल दे दी। डिटेल देखने के बाद आप लोग देख सकते हैं डीएस का 58 है, पीएस का 51 है और स्पैम स्कोर का 1% है। स्पैम स्कोर 1% है जो कि बहुत अच्छा है। डीएपीए भी इसका ठीक ठाक है, ये नहीं कहता कि मैं एटीज में है या नाइनटीज में है, बहुत ज्यादा अच्छा है। लेकिन अगर आप लोग न्यू भी हैं, अगर आप लोग वेबसाइट स्टार्ट करें हैं, अभी आप लोग कर चुके हैं वेबसाइट स्टार्ट, तो आप लोगों का डीएपीए बहुत ज्यादा कम होगा। लेकिन आप लोग इस पे अगर बैकलिंक बनाते हैं तो चांसेस हैं आप लोगों के डीएपीए भी काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा और आप लोगों को एक फ्री में Do Follow backlink मिल जाएगा। तो अब आप लोगों को कैसे इसमें बैकलिंक बनाना है वो समझ लेते हैं। वेबसाइट के ऊपर मैं दोबारा चला गया, यहाँ पे जाने के बाद आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई देगा लॉगिन का, तो आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आप लोगों ने अकाउंट नहीं बनाया है, क्योंकि मैंने भी अभी अकाउंट नहीं बनाया, मैं आप लोगों के सामने लाइव करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पे आप लोगों को साइन अप करना है, क्योंकि अकाउंट हमारा बना हुआ नहीं है तो हमें यहाँ पे साइन अप करना पड़ेगा। तो साइन अप हेयर पे आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को अपना फुल नेम डालना है, ईमेल एड्रेस डालना है और पासवर्ड डालना है। तो चलिए मैं तीनों यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस, नेम और पासवर्ड यहाँ पे फिल कर लिया है। उसके बाद साइन अप बटन पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद होगा क्या, मैं यहाँ पे साइन अप हो जाऊंगा, मेरा अकाउंट बन के रेडी हो जाएगा। उसके बाद मेरे को अपने अकाउंट को यहाँ पे लॉग इन करना है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए मेरा अकाउंट बन के यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, अपनी प्रोफाइल पिक को यहाँ पे अपलोड कर देनी है। उसके बाद अपनी प्रोफाइल जो है आपकी उसको एडिट करना है, वो मैं आप लोगों को कंप्लीट बताता हूँ। वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए यहाँ पे आप एक प्रोफाइल फोटो अपलोड कर लेते हैं, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं एक प्रोफाइल फोटो अपलोड कर लेता हूँ।
तो चलिए मैं अपनी प्रोफाइल फोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। थोड़ा सा नीचे गया मैं, यहाँ पे मैं कोई भी एक फोटो यहाँ पे देखिए मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने अपनी प्रोफाइल फोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर ली है। ये थोड़ा सा टाइम लेगी और यहाँ पे आपकी फोटो शो होने लग जाएगी। जहाँ पे यू लिखा हुआ है यहाँ पे आप लोगों की फोटो जो आप लोगों ने अपलोड करी है वो यहाँ पे शो होने लग जाएगी। उसके बाद आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को अपनी प्रोफाइल को एडिट करना है। नीचे आप लोगों के पास ऑप्शन आ रहा है एडिट योर प्रोफाइल का, आप इस वाले ऑप्शन में चले जाएंगे। यहाँ जाने के बाद अब आपको अपनी प्रोफाइल को एडिट करना है। वहां पे आप अपना शॉर्ट बायो डालेंगे और अपनी वेबसाइट को यहाँ पे एंटर करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं जो पिक मैंने यहाँ पे डाली थी वो यहाँ पे शो करने लग गई है। उसके बाद नीचे मेरा फुल नेम लिखा आ रहा है, मेरी ईमेल आईडी लिखी आ रही है। यहाँ आप लोग यहाँ पे आप लोगों को डालना है अपना शॉर्ट बायो। उसके बाद यहाँ पे डालना है कंट्री, तो कंट्री चलिए मैं डाल लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इंडिया सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को अपनी वेबसाइट का लिंक डालना है। यहाँ पे आप लोगों को डालना है अपनी बर्थ डेट। उसके बाद यहाँ पे आप लोग अपना वर्क प्लेस डालेंगे। वर्क प्लेस कुछ भी डाल सकते हैं आप लोग, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। तो वर्क प्लेस में जो अपनी वेबसाइट का नाम है मैं वही रख देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे काफी कुछ इंफॉर्मेशन जो है वो फिल कर दी है। उसके बाद यहाँ पे शॉर्ट बायो डाल लेते हैं। तो ये वेबसाइट जो है एक कंपनी की वेबसाइट है, तो मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। उस कंपनी के लिए मैं काम कर रहा हूँ तो मैं उसमें यहाँ पे डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैं एक शॉर्ट बायो डाल देता हूँ। शॉर्ट बायो में ये बेसिकली जो वर्क करती है वो सेल्स फोर्स कोर्स होता है एक, उस पर वर्क करती है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ online sales force training in Noida. देखिए मैंने ये डाल दिया है। उसके बाद मेरे को यहाँ पे वेबसाइट का लिंक देना है। यहाँ पे आप लोग को वेबसाइट का आप अपने कोई भी पेज का लिंक दे सकते हैं, आप लोग कोई पोस्ट का लिंक दे सकते हैं, या आप अपने होम पेज का भी लिंक दे सकते हैं। मैं यहाँ पे आप लोगों को अपने होम पेज का लिंक दे देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे वेबसाइट का लिंक मैंने दे दिया है। आप लोगों का ये पार्ट पूरा कंप्लीट हो चुका है। नीचे आप लोगों को यहाँ पे टिक नहीं करना। अगर आप लोग यहाँ पे टिक करते हैं तो आप लोगों की प्रोफाइल जो है वो प्राइवेट हो जाएगी, किसी को दिखाई नहीं देगी। तो आप लोगों को यहाँ पे टिक नहीं करना। सारा कुछ ऑप्शन आप लोगों ने यहाँ पे फिल कर लिया है। यहाँ पे कोई भी मैंने आप लोगों को ऐसा नहीं दिखाया, पूरा आप लोगों को लाइव करके दिखाया है। उसके बाद आप लोगों को सेव बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग सेव बटन पे क्लिक करेंगे आप लोगों की यहाँ पे जो प्रोफाइल है वो सेव हो जाएगी। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरी प्रोफाइल है वो यहाँ पे सेव हो गई है। मेरे पास एक मैसेज आ जाएगा your profile has been successfully saved. ये देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ तक कि मेरा काम कंप्लीट हो गया। बस आप लोगों को इतना करना है, आप लोगों को कुछ नहीं करना। उसके बाद आप लोगों को कुछ नहीं करना। अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए आप लोगों को मेन पेज पे वेबसाइट के वापस चले जाना है, होम पेज पे जो वेबसाइट है उसके वापस चले जाना है। उसके पास जाने के बाद आप लोगों ने यहाँ पे अकाउंट बनाया तो आप लोगों को यहाँ पे लोगो दिखाई देगा। जैसे आप लोग उस पर कर्सर लेके जाएंगे तो वहां पे आप लोगों को ऑप्शन आएगा माई प्रोफाइल सेटिंग का। तो आप लोग माई प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्योंकि आप लोगों ने प्रोफाइल क्रिएट कर ली है तो आप लोग माई प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोगों की जो प्रोफाइल है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगी और मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दिखाई दे रही है, वर्क आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है, कंट्री आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रही है और जो शॉर्ट बायो हमने डाला था वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और सबसे मेन बात, हमारी वेबसाइट का जो लिंक है वो यहाँ पे शो हो रहा है। जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे आप लोग अपनी वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। तो वेबसाइट का लिंक होना यहाँ पे जरूरी है, इसलिए आप लोगों को डू फॉलो बैकलिंक यहाँ पे मिलेगा। तो चलिए अब मैं आप लोगों को चेक करवा देता हूँ ये लिंक आप लोगों का डू फॉलो है या नो फॉलो है। तो आप लोग करेंगे क्या, यहाँ पे मैं चला जाता हूँ इंस्पेक्ट एलिमेंट पे। यहाँ जाने के बाद मैं आप लोगों को चेक करवा देता हूँ। देखिए यहाँ पे मैं कर्सर लेके गया अपना, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे कहीं पे भी नो फॉलो नहीं लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। तो यानी कि ये हमारा डू फॉलो लिंक यहाँ पे मिल गया हमें।
हमारा एक फ्री में हमें Do Follow backlink मिल गया। तो यही था, एक बहुत आसान वे था Do Follow backlink लेना, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक किए बिना मत जाना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नई वीडियो में एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।